दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। आज फटाफट जीके में हम देखने वाले हैं टॉप 26 क्वेश्चन आंसर्स जो कि परीक्षाओं में बहुत बार आते हैं। तो आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा। 26 में से आप लोग कितने क्वेश्चंस के आंसर सही कर पा रहे हैं, अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। फटाफट जीके की वीडियो रेगुलर आती है दोस्तों only top study YouTube channel पर रात में 9 बजे। आप चाहे किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं, ये जीके की वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण रहेगी, तो पूरी वीडियो को रेगुलर देखा करें। पहला क्वेश्चन है, एकोस्टिक विज्ञान है। देखिए एकोस्टिक विज्ञान दोस्तों क्या होता है, जिसमें ध्वनि से संबंधित अध्ययन होता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा ध्वनि से संबंधित, यानी कि राइट आंसर बी हो जाएगा पहले क्वेश्चन का सही उत्तर। ये आपको याद रखना है, ठीक है भाई। दूसरा क्वेश्चन है, रक्त का शुद्धिकरण कहाँ होता है? दोस्तों रक्त का शुद्धिकरण कहाँ होता है, तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या रहेगा? किडनी में, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा दूसरे क्वेश्चन का सही उत्तर। ये भी आपके लिए एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तीसरा क्वेश्चन है, साधारण बातचीत की ध्वनि की तीव्रता कितनी होती है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही है, 30 से 40 डेसिबल होती है दोस्तों, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा तीसरे क्वेश्चन का सही उत्तर। ये भी आपको याद रखना है। दोस्तों क्वेश्चन नंबर 4 है, किस तापमान पर सेल्सियस और फ़ारेनहाइट का मान समान होता है? दोस्तों इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या रहेगा? माइनस के 40 डिग्री पर दोस्तों, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 4 का सही उत्तर। ये भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 5 है, किस पादप को शाकीय भारतीय डॉक्टर कहते हैं? दोस्तों इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या रहेगा? आंवला को, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा पांचवें क्वेश्चन का सही उत्तर। ये भी आपको याद रखना है भाई। प्यारे दोस्तों 6000 क्वेश्चन आंसर्स की मास्टर PDF लेना चाहते हैं और वो भी अभी ऑफर में, तो आप लोग डायरेक्टली हमारे इस व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज कर सकते हैं इस PDF को लेने के लिए, या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, उस लिंक पर क्लिक करके वन फिफ्टी रुपीज़ का पेमेंट करके आप इस PDF को प्राप्त कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा दोस्तों, ये ऑफर बहुत ही लिमिटेड समय के लिए है और इस ऑफर में एक और ऑफर है कि स्टैटिक जीके की फ्री PDF आपको मिलने वाली है अगर आप पेमेंट करके हमसे कॉन्टैक्ट करते हैं इस नंबर पर। इसमें सारे सब्जेक्ट आपको कवर कराए जाएंगे, चाहे आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। छठा क्वेश्चन है, विश्व में सबसे लंबा पौधा कौन सा है?
दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या रहेगा? यूकेलिप्टस, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा छठे क्वेश्चन का सही उत्तर। सातवां क्वेश्चन है दोस्तों, एक बार बराबर होता है। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा? टेन की पावर फाइव पी ए, यानी कि ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा सातवें क्वेश्चन का सही उत्तर। ये भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर एट है, भूमि की माप के लिए गज ए सिकंदरी का प्रचलन किसने शुरू किया था? दोस्तों राइट आंसर रहेगा बिल्कुल सही है सिकंदर लोदी ने दोस्तों, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा आठवें क्वेश्चन का सही उत्तर। ये भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, लकड़ी के महल में दबने से किसकी मृत्यु हुई थी? गयासुद्दीन तुगलक की दोस्तों, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा सी राइट आंसर नौवें क्वेश्चन का सही उत्तर। दसवां क्वेश्चन है, तराइन का प्रथम युद्ध किसके बीच हुआ था? सेशन अच्छा लग रहा है तो लाइक कर देना, शेयर कर देना दोस्तों के साथ में। दोस्तों राइट आंसर रहेगा मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच में, यानी कि ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा दसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। ग्यारहवां क्वेश्चन है, परमाणु बम का सिद्धांत आधारित है। और फटाफट GK की वीडियो सारी एक साथ देखने के लिए यूट्यूब पर सर्च कर लेना Only Topstudy Fatafat GK Playlist, पूरा सर्च करना Only Topstudy GK Fatafat GK Playlist. इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा नाभिकीय विखंडन पर, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा ग्यारहवें क्वेश्चन का सही उत्तर। ये भी आपको याद रखना है भाई। बारहवां क्वेश्चन है, बाबर ने अपनी आत्मकथा बाबरनामा की रचना किस भाषा में की थी? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बाबर ने अपनी आत्मकथा बाबरनामा की रचना किस भाषा में की थी? तो राइट आंसर इज तुर्की भाषा में, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा। बारहवें क्वेश्चन का सही उत्तर ये भी आपको याद रखना है। तेरहवां क्वेश्चन है, रडार का उपयोग किस लिए किया जाता है? देखिए रडार का जो उपयोग किया जाता है दोस्तों जहाजों, वायुयानों आदि को ढूंढना एवं मार्गदर्शन करने के लिए, यानी कि इस क्वेश्चन का जो सही उत्तर होगा वो हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, वर्षा की बूंद गोलाकार क्यों होती है? तो राइट आंसर रहेगा पृष्ठ तनाव के कारण, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को क्या कहते हैं?
तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों शुष्क बर्फ कहते हैं, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा भाई। महमूद गजनवी के भारत पर आक्रमण का उद्देश्य क्या था? तो राइट आंसर रहेगा दोस्तों मध्य एशिया में एक बड़े साम्राज्य की स्थापना के लिए धन प्राप्त करना। I think यहाँ पर कुछ मिसप्रिंट हो गया है आपका, तो इसको पूरा मैं बता देता हूँ। मध्य एशिया में एक बड़े साम्राज्य की स्थापना के लिए धन प्राप्त करना था दोस्तों इस आक्रमण के पीछे उद्देश्य। तो राइट आंसर डी हो जाएगा सोलहवें क्वेश्चन का सही उत्तर। सत्तरवां क्वेश्चन है, मनुष्य के शरीर में सबसे छोटी ग्रंथि है। ग्रंथि पूछ रहा हूं मैं, हड्डी नहीं। तो राइट आंसर रहेगा पिट्यूटरी ग्रंथि, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। सेवनटीन क्वेश्चन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर एटीन है, सफ़ेद सोना के नाम से जाना जाता है। सफ़ेद सोना के नाम से दोस्तों जाना जाता है प्लेटिनियम को, यानी कि डी राइट आंसर रहेगा। अट्ठारहवें क्वेश्चन का सही उत्तर, ये भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, निम्नलिखित में से विद्युत का सबसे अच्छा चालक कौन सा है? विद्युत का सबसे अच्छा चालक कौन सा है? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा चांदी, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। बीसवां क्वेश्चन है, विश्व का प्रत्येक पदार्थ अत्यंत सूक्ष्म कणों से मिलकर बना होता है, यह सर्वप्रथम किसने कहा? राइट आंसर रहेगा कणाद ने, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। बीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर, ये भी आपको याद रखना है। इक्कीसवां क्वेश्चन है, प्रकाश तरंग किस प्रकार की तरंग है? दोस्तों प्रकाश तरंग किस प्रकार की तरंग है? तो राइट आंसर इज अनुप्रस्थ तरंग, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। इक्कीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर, ये भी आपको याद रखना है। बाईसवां क्वेश्चन है, हमारे भोजन में संरक्षणात्मक खाद्य पदार्थ है विटामिन एवं खनिज दोस्तों, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा बाईसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। तेईसवां क्वेश्चन है, शेरशाह सूरी के बचपन का नाम क्या था? तो राइट आंसर रहेगा फरीद खां, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा भाई। चौबीसवां क्वेश्चन है, सूर्योदय का देश के नाम से कौन सा देश प्रसिद्ध है?
राइट आंसर रहेगा जापान, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा चौबीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर, ये आपको याद रखना है। पच्चीसवां क्वेश्चन है, संविधान के प्रारूप समिति के चेयरमैन कौन थे? संविधान के प्रारूप समिति के चेयरमैन कौन थे? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 25 का सही उत्तर ये भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 26 है, केंद्रीय अंग्रेजी एवं विदेशी भाषा संस्थान कहाँ है? केंद्रीय अंग्रेजी एवं विदेशी भाषा संस्थान कहाँ है? दोस्तों 26वें क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा हैदराबाद में, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा। 26वें क्वेश्चन का सही उत्तर ये भी आपको याद रखना है भाई। 26 में से आप लोगों ने कितने क्वेश्चंस के आंसर सही किए हैं सबसे पहले तो कमेंट बॉक्स में यही बता दीजिएगा। साथ ही साथ दोस्तों ल, आ, लकड़ी के महल में दबने से किसकी मृत्यु हुई थी, ये आपके लिए टेस्ट क्वेश्चन रखा गया है, तो इसका भी आंसर सभी को कमेंट बॉक्स में बताना होगा। और प्यारे दोस्तों ये क्वेश्चन मैंने अभी इसी वीडियो में कवर किया था, तो 100% आंसर आ जाना चाहिए इस क्वेश्चन का। PDF लेने के लिए Only Topstudy App को डाउनलोड कर लीजिए, 5 स्टार की रेटिंग भी जरूर करिएगा। उसके बाद में आपको यूट्यूब की कई फ्री PDF यहाँ से मिल जाएगी। 6000 क्वेश्चन आंसर्स की जो हमारी मास्टर PDF है दोस्तों, ये मिलेगी हमारे व्हाट्सअप नंबर या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर क्लिक करके। और इस मास्टर PDF में आपको सारे सब्जेक्ट बहुत ही अच्छे से कवर कराए गए हैं। अभी 70% का ऑफ चल रहा है इस PDF पे, यानी कि मात्र वन फिफ्टी रुपीज़ में आपको ये सारी PDF तो मिलेगी ही, साथ ही साथ स्टैटिक GK की एक फ्री PDF भी जरूर मिलेगी। यानी कि आपको कुल मिला के 7000 क्वेश्चन आंसर्स मिल जाएंगे मात्र वन फिफ्टी रुपीज़ में ऑल सब्जेक्ट के। आपको कहीं से अलग से कुछ भी पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करिए, शेयर करिए दोस्तों के साथ में। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए अपना।